Rishikesh में रुकने के लिए आप एक ऐसी जगह ढूंढ रहे हो जहाँ पे नेचर के साथ साथ माँ गंगा का तट भी आपको मिले और इतनी शांति मिले जहाँ पे आप अध्यात्म से जुड़ सकते हैं, योग कर सकते हैं, साधना कर सकते हैं। आज मैं जिस आश्रम की बात कर रही हूँ, इस आश्रम में फैमिली के अलावा जो सोलो traveler होते हैं वो भी यहाँ पे Free में स्टे कर सकते हैं। तो ये बेस्ट आश्रम मैं आपको इस पूरी वीडियो में दिखाऊंगी और जानकारी दूंगी। नमस्ते दोस्तों, travel with raj laxmi में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप और आपकी फैमिली स्वस्थ होगी। आज के इस वीडियो में मैं आपको श्री साधना मंदिर आध्यात्मिक आश्रम के बारे में बताऊंगी, जो Rishikesh में माँ गंगा के तट पे बना हुआ है। इस आश्रम में आप अपनी फैमिली के साथ में आके लंबे समय तक के लिए रुक सकते हैं। अगर आप अध्यात्म से जुड़े हुए हैं और लंबे समय तक रुकना चाहते हैं, नेचर के समीप रहना चाहते हैं, माँ गंगा के तट पे रहना चाहते हैं, तो ये आश्रम आपके लिए बेस्ट है। इतना ही नहीं, अगर आप सोलो travel कर रहे हैं तो भी आपको इस आश्रम में रुकने के लिए व्यवस्था हो जाती है। तो आप बेफिक्र रह रहे हैं कि आश्रम है तो आपको अकेले आ रहे हैं तो आपको आश्रम में जगह नहीं मिलेगा। इस आश्रम में सबके लिए समान भाव से जगह दी जाती है। आश्रम पूरे नेचर से भरा हुआ है। यहाँ पे आप आके योग कर सकते हैं, साधना कर सकते हैं। माँ गंगा के तट पे आप घंटों रह के अपना समय व्यतीत कर सकते हैं, नेचर को एंजॉय कर सकते हैं। आपको यहाँ पे एक फैमिली वाला इन्वायरमेंट मिलेगा। शोरगुल से थोड़ा सा दूर आप आ सकते हैं, यानी जो शहर वाली लाइफ होती है उससे थोड़ा सा दूर आप यहाँ पे आके रह सकते हैं। ये जो आपको दिख रहा है, यहाँ पे लोग आते हैं, गुरुजी होते हैं, वो शिक्षा दीक्षा देते हैं, जो आपको ज्ञान देते हैं। साथ में यहाँ पे लोग आके छत पे भी अगर आप रुकते हैं, आप छत पे सोना चाहते हैं सो सकते हैं, योगा कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं। आपको जो इच्छा लगे वो आप यहाँ पे खुले विचार से कर सकते हैं। मैंने आपको यहाँ पे छत से लाके यहाँ का सारा नज़ारा दिखा दिया। ये सामने जो है वो कटहल का पेड़ है और कटहल इसमें बहुत सारे लगे पड़े थे, वो मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया हुआ है। चलिए मैं अब आश्रम दिखा देती हूँ कि अंदर से कैसा दिखता है। ये आश्रम का एक बहुत बड़ा सा हॉल है जहाँ पे अगर आप पूरे फैमिली के साथ आते हैं या पूरे ग्रुप के साथ आते हैं तो उसके लिए यहाँ पे व्यवस्था कर दी जाती है। ये जो दूसरा हॉल देख रहे हैं वो किचन है। किचन में आप अपना खाना स्वयं बनाते हो। आप अपना खाना स्वयं बनाओ, अपने फैमिली जनों को खिलाओ, अपने परिवारजनों को खिलाओ और साथ में महाराज जी होते हैं उनको भी अपने हाथों से बना के यहाँ पे खाना खिला सकते हैं। ये जो है बैठने के लिए अगर आपको गपशप करने का मन है तो यहाँ पे बैठ के गपशप करिए। गुरु जी हैं, महाराज जी हैं, उनसे आप कुछ सीखना चाहते हैं, बैठ के बात वार्तालाप करना चाहते हैं, वो भी कर सकते हैं। इस आश्रम का पूरा माहौल एक फैमिलियर होता है। आगे बताऊंगी मैं आपको। सबसे पहले ये रूम दिखा देती हूँ। ये एक रूम है जिसमें आपको बेड दे दी जाती है। चार बेड लगे हुए हैं, पूरे फैमिली जन इसमें आ जाते हैं। और ये पूरा यहाँ पे और भी रूम्स हैं जिसमें एक दो बेड लगे हुए हैं। तो हाँ, इसमें आप होटल वाली फैसिलिटी तो आपको नहीं मिलेगी, लेकिन यहाँ पे जो शांति, सुकून और माँ गंगा के पास रहने का मौका, नेचर को एंजॉय करने का मौका, योग आध्यात्म से जुड़ने का मौका, वो और कहीं नहीं आपको मिलेगा। तो ये एक बेस्ट आश्रम है जिसमें आपको हर चीज़ मिलता है, एक फैमिलियर फैसिलिटी आपको मिलती है, कोई रोक टोक नहीं है। आप कहीं भी बैठे उठे, योगा करें, मेडिटेशन करें, तो ये बेस्ट है। अब चलिए मैं आपको यहाँ का घाट दिखाती हूँ कैसा है। यहाँ पे बहुत सुकून है। यहाँ पे आप घंटों बैठ के अपना समय व्यतीत कर सकते हैं। सामने दोपहर का समय था तो सामने राफ्टिंग हो रही थी, उसका भी नज़ारा आप यहाँ से उठा सकते हैं। बच्चा लोग यहाँ पे राफ्टिंग कर रहा था। तो हर चीज़ यहाँ से आपको देखने को मिलेगी। चारों तरफ चारों तरफ से ये आश्रम पहाड़ से घिरा है। और बता दूं दोस्तों, अगल-बगल बहुत सारे आश्रम है, वहाँ पे भी आप रह सकते हो, घाट पे स्नान कर सकते हो, माँ गंगा का सुबह शाम अर्चना कर सकते हो। बहुत सारी यहाँ पे आपको रहने का फ़ायदा मैं गिना सकती हूँ। दोस्तों, मैं एक बात आपको बताना चाहूँगी कि आश्रम में रहने के कोई चार्जेस तो नहीं है, Free stay है, लेकिन मेंटेनेंस के नाम पे हम आश्रम में कुछ योगदान करना चाहें तो वो हम कर सकते हैं। ये हमारा फ़र्ज भी बनता है कि हम आश्रम को अपना योगदान दें ताकि आश्रम के जो मेंटेनेंस है उसका खर्चा आराम से आश्रम में उठा, जो लोग व्यवस्था करते हैं वो आराम से आश्रम को चला सकें। बस इतना ही कहना चाहूँगी। चलिए दोस्तों, अब मैं इस आश्रम के Location के बारे में बता देती हूँ। यह Location Rishikesh के बद्रीनाथ हाईवे पे स्थित है। आप अगर नीर वाटरफॉल जाते हैं वहाँ से 100 मीटर के दूरी पे है। राइट साइड में सर्विस लेन बोल सकते हैं, रास्ता कटा हुआ है राइट साइड में। आप वहाँ पे लिखा होगा ब्रह्मपुरी और यहाँ पे रास्ता कटा है तो वहाँ से आप नीचे उतर जाएं। नीचे उतरेंगे तो लगभग आपको 500 मीटर चलना होगा। फिर वहाँ पे दो रास्ते कटे हुए हैं, तो आपको राइट लेना है, लेफ्ट नहीं लेना है। राइट लेके फिर आश्रम की तरफ आप आ जाएंगे। यह आश्रम शहर से काफ़ी दूर है, इसलिए आपको यहाँ पे बहुत शांति, सुकून और नेचर को एंजॉय करने का मौका मिलेगा। दोस्तों, मैं आश्रम का लोकेशन डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, जिसकी मदद से आप आश्रम तक पहुंच सकते हैं। आप लोग को मैंने सारी जानकारी आश्रम से रिलेटेड दे दी है। अब आपको सिर्फ एक काम मेरे लिए करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है, कमेंट करना है और लाइक करना है। सबसे ज़्यादा लोगों में शेयर करना है ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचे और उनको इस आश्रम के बारे में इंफॉर्मेशन मिले, ताकि वो भी इस आश्रम से जुड़ सके। जय माँ गंगे, हर हर गंगे, ओम नमः शिवाय।